Hello guys, कैसे हो? आज मैं आपके लिए लाया हूँ थर्टी बाई फोर्टी फाइव का House plan. तो वीडियो के अंत तक बने रहो, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इसमें इसका एक्सटर्नल वॉल ड्रा कर रहा हूँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो Subscribe करो Civil Engineer By Heart, और साथ में इस बेल आइकन को भी दबा लो ताकि मेरे आने वाले वीडियोस मिस ना हो, क्योंकि मैं ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ जो आपके हाउस कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत काम आएंगे। आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है गाइस, इससे बेहतर प्लान आज तक आपने कभी नहीं देखा होगा। सो बने रहो वीडियो के अंत तक। मैं इसमें आपको कुछ टिप्स भी बताऊंगा जो आपके हाउस कंस्ट्रक्शन में लाखों रुपए बचा सकते हैं। मैं इसका internal wall, partition wall draw कर रहा हूँ, जो कि फाइव पाँच इंच का रखा है मैंने partition wall and outer wall ten inch का रखा है। इसमें आपको ट्वेल्व कॉलम्स रखने हैं, जिसका मैं साइज़ बता दूं, आपका कॉलम का साइज़ रहेगा इसमें ten inch by twelve inch का, और बीम का भी साइज़ रहेगा इसमें ten inch by twelve inch का। इसमें आपको थ्री बेडरूम्स मिलेंगे, one kitchen, one common bath and latrine, one dining area, one parking. अगर ऐसे वीडियोस और देखना चाहते हो आप तो जाओ मेरे चैनल पे Civil Engineer By Heart, और उस पर मैंने कई वीडियोस डाला है, आप देख सकते हैं, जो आपके हाउस कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत काम आएंगे। अगर इस ड्राइंग से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो या क्वेरीज हो तो आप Comment करके बता सकते हो, और ये भी बताओ कि अगला वीडियो कौन से प्लॉट साइज़ पे बताऊं। अगर आप Ghar ka naksha बनवाना चाहते हो तो आप मुझे भी कांटेक्ट कर सकते हो। मैं घर का एलिवेशन, स्ट्रक्चरल और three D three D plans भी बनाता हूँ। मैंने वीडियो के शुरू में बोला था कि आपको हाउस कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ टिप्स बताऊंगा जिससे आपके लाखों रुपए बच जाएंगे। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको कुछ टिप्स। फर्स्ट, आप ऐसे मिस्त्री को हायर कीजिए जो एक्सपीरियंस्ड हो, जिसका एक्सपीरियंस दस पंद्रह साल हो। एक्सपीरियंस मिस्त्री को हायर करने से एक ये फ़ायदा है कि आपको वो मटेरियल वेस्टेज नहीं होने देगा। दूसरा, आपका वो फिनिशिंग अच्छा देगा। मैंने कई मिस्त्रियों को देखा है कि उनका फिनिशिंग अच्छा नहीं होता, प्लास्टर करते समय उनका प्लास्टर अच्छा से नहीं उतर पाता है। अगर प्लास्टर अच्छे से उतरेगा तो उसमें पुट्टी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप ऐसे कलर करा के उसको रेडी कर सकते हो। पुट्टी कराने का वैसा भी कोई फ़ायदा नहीं होता है, अगर पुट्टी कराओगे डैम्पनेस होगी, वो पपड़ी बन के निकल जाता है। तो देखो मैंने ये प्लान बना के रेडी कर दिया। अब मैं इसका स्टेयर केस बना रहा हूँ।
बिल्डिंग की बजट के बारे में बात करें तो ये भी एक पॉइंट है। इसका बजट आएगा आपको sixteen to twenty two lakhs, depend करता है आपके क्वालिटी एंड क्वांटिटी के ऊपर। अगर आप अच्छे क्वालिटी का सामान लगाओगे तो इसका बजट आपको 16 से 22 लाख तक आ सकता है। चलिए मैं इसका डायमेंशन आपके साथ शेयर करता हूँ। ये हो गया अपना मेन गेट। मेन गेट इसका डायमेंशन मैंने रखा है इसका टेन फीट। उसके बाद से अपना पार्किंग एरिया, पार्किंग एरिया इसका डायमेंशन मैंने रखा है ten feet by fifteen feet six inch. यहाँ से स्टेयर अप। ये हो गया अपना बाथ एंड लेटरिन, जिसका साइज मैंने रखा है four feet by four sorry four feet six inch by nine feet six inch. ये हो गया अपना पूजा रूम, जिसका साइज मैंने रखा है four feet by three feet six inch. ये हो गया guest room, guest cum bedroom, जिसका साइज मैंने रखा है ten feet by eleven feet six inch. ये हो गया अपना किचन, इसका साइज मैंने रखा है six feet by ten feet. ये हो गया अपना डाइनिंग कम लिविंग, इसका साइज मैंने रखा है thirteen feet nine inch by thirteen feet six inch. ये हो गया अपना बेडरूम, जिसका साइज मैंने रखा है ten feet by eleven feet sorry ten feet by fourteen feet. ये हो गया अपना सेकेंड बेडरूम, इसका साइज भी मैंने रखा है ten feet by fourteen feet. ये हो गया अपना स्टोर, इसका साइज़ मैंने रखा है four feet by seven feet. ये हो गया अपना O T S. O T S बोले तो ओपन टू स्काई। इसका साइज़ मैंने रखा है four feet by thirteen feet. ये हो गया अपना अटैच्ड बाथ कम लैट्रिन। इसका साइज़ मैंने रखा है seven feet six inch by four feet. ये हो गया अपना गार्डन, जिसका साइज़ मैंने रखा है fifteen feet nine inch by four feet. So यही है आज का प्लान गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, कमेंट करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Civil engineer by heart. Thank you.